जहिन जय भारत में रेबल शदानन निर्मला जी आज का जो विशे हो आपके उपर है आप हमारी वित मंतरी हैं फानांस मिनिस्टर है और मैं आपके टीवी के एक प्रावेट चैनल में दिये गए इंटर्विव के उपर देख रहा था और उसके उपर अपनी कुछ प्रतिक्र से सुरू होती है और मैक्सिमम में इनकम 18 लग तक जाती है मैं मुझे बहुत दुख हो रहा है कि पता नहीं आपने एक ओनिस के पढ़ाई कैसे करी होगी आप जानते है में लोर मिल्ट क्लास का मतलब क्या होता है या लोर का मतलब क्या इसकार्थ आपको पता है मैं लोर एक security guard मैं 8 से 10,000 रुपे कमाता है मैं पूरे साल में 1,20,000 रुपे उसे आप कौन से क्लास में रखना चाहेंगे मैं एक नया क्लास क्रेट कर देंगे क्या 6 लाग रुपे मैं जानते हैं 6 लाग रुपे क्या होता है मैं 6 लाग में अगर लोर मिडल क्लास फैमली को मिलने लगे मैं वो उसमें से 4 लाग रुपे साल के सेव कर लेंगे वो अपने बच्चों को आपके so-called इतने अच्छे government-aided education schools में पढ़ाएंगे government-aided hospitals सा उनसके चिकिस्सा करवाएंगे और आपके इतने अच्छे-च्छे आधुनिक facilities यो पिछले 7 यर से बीजेपी government प्रवाइड कर रही है इंडिया में हम वर्ल्ड में बहुत अच्छे ranking में आ रहे हैं जैसे कि बीजेपी का graph बताता है वास्तविक्ता क्या है वो तो हम लोग जानते है मैं मैंने भी vote किया मैं बीजेपी कोई vote किया लगातार दो बार vote किया लेकिन मैं आप जैसे नेता हूँ कि जब सुनता होना मैं speeches और आप लोग के आखड़ आपके जो data bank आप ये data bank कहां से लाती है मैं ये सोच कि मैं बहुत surprise रहता हूँ मैं आपने बोला 6 लाग निवनता में 18 लाग मैं 18 लाग समझते हैं आप मैं 18 लाग क्या होता है मैं 18 लाग तो मैं एक अच्छे का से MBA का package नहीं है अनम मैं पर अनम का वो भी टॉप institute में पढ़के है आपके so-called colleges से जो बच्चे निकलते है MBAs, BTEC आप जानते हैं कि package कहां से स्टार्ट होती है मैं तो इसका मतलब यह सब lower middle class में आते होंगे आपके इसाब से so-called good MBAs, so-called good B-techs and M-techs यह तो lower middle class से आते होंगे मैं higher वाले कौन होते होंगे मैं highly rich people, highly rich industrialists, upper middle class तो फिर आस्मान में रहने हैंगों जमीन पर रहेंगे ही नहीं अपने आखड़े ठीक कीज़े मैं, देसे मुश्किल दोर से गुजर रहा है, आप किस तरह की statement दे रहें आपने उस दिन बोला मैं मुद्रा लोन में हमने इतने इतने लोगों को दिया, हमने उद्योग वालों को दिया, हमने बुनकरों को दिया मैं, आपने किसको क्या दिया है? पेपरों मी दिया है क्या मैं? आपको मैं चैलेंज करता हूँ, निर्मुला सिता रमणजी, हम ओफिशेली चैलेंज यूँ, चैलेंजिंग यूँ मैं 100 यूथ लेके मैं आपके पस आने को तयार हूँ जो ग्राजवेट्स हैं, पोस्ट ग्राजवेट्स हैं, आप मुझे ये बताएं, कौन से ब्रांच से आप उनको ये लोन देंगे मैं, मैं आपके पस ले आता हूँ मैं, और मैं नतमस्तक हो जाओं क्योंकि जब आप 100 को मैं अगला एक लाख यूथ मेरे साथ तयार होगा मैं, केवल टीवी में आके ऐसे इंट्रिव्यूज मत दिजए मैं, आप लोग अपने घरों में बैठके थाली पीट रही हैं, और आके अपने ये वक्तव्य सुना रहे हैं, आप लोगों को अंदर आईए मैं, लोगों की बीच आईए, आपको तो भी तक lower middle class family के definition नहीं मालूम हैं, और मैं एक सवाल है मेरा आप से, अर्मोदी governance से, आप मुझे बताए मैं कि राजनीती एक सेवा है या नौखरी है, मेरे speeches basically मैं कभी होते नहीं हैं, मैं लिख के कभी नहीं लाता है मैं, जो मेरी खुद की feelings है, मैं मैं अपने नाम में rebels शब दी से लाए क्यों कि जो गलत है मैं तो बोलूँगा मैं, I have the right to express my views, आप मुझे बताए मैं, politics, राजनीती, is it, ये सेवा है मैं या नौखरी है, अगर सेवा है तो मैं आप लो तंखों मत लीजे मैं, और pension मत लीजे, इतनी high salary आप लों की, इतनी facilities ह मैं, telephone calls की facility, AC की facility, बिजली की facility, driver की facility, high class train की facility, flights की facility, petrol की facility, मत लीजे मैं, आप आईए lower middle class family की तरह life को spend की जागर आप सेवा करना चाहती है मैं, और अगर ये नौकरी है मैं, politics अगर राजनीती आप लों के लिए नौकरी है मैं, तो इसका कोई education criteria तो होगा, मोधी जी मैं बनाते हैं, चन्द महीनों के बाद आप इने ministry of finance दे रहेते हैं, अरे defense तो हमारी शक्ती परिक्षन की बात है, it is about our valor, it is about our strength, it is how much mentally fit we are, how much physically tough we are, how can you give a position, both the position to the same person, are they eligible for the same post ma'am, sir क्या ये दोनों same post के लिए eligible होते हैं क्या, मुझे लगाता है कि आपने का ता अच्छे दिन आईगे तो ठीक, आप criteria को बदलेंगे, sir आपने तो criteria नहीं बदला, आपने तो दूसरे दलों के नेताओं को अपने party में लेके आगे, उनको भगवा रंग दे दिया, उनको नेताएं बना दी, मैं Delhi में January मन्थ में इंटर्व्यू देख रहा था, अनुराग ठाकूर का February में देश के गद्दारों को गोली मारो, बड़ी अजीब बाते, highly educated है, क्रिकेटर हैं वो शायद, BCCI के हैं, और तो और अमिशा के पुत्रे जो वो secretary बन जाते हैं, लोगों के उपर आपनों को बड़ा अच्छा लगता है, आपकी IT टीम के जादा तर लोग राहूल गांधी को पपू पपू कपू करके बुलाते हैं, देखें मैंने एक बास सीखा है, अगर आपको हसना है ना, तो सबके साथ आसे, if you want to laugh, laugh with others, don't try to laugh at others, it doesn't show your good politics, it shows the political venet data, अभी प्रियंका गांधी जी ने बसों का इंतिजाम किया, तो बहुत सारा हुआ मजग गया, कि भई, ये गा है आपको, उन्होंने तो ये तक कह दिया कि भई, हमारे बसों में आप बीजेपी का जंडा भी लगवा लें, गलत कर दिया, क्या सरूस में भी आप लोग सोर मचाना लग जा रहा है, ऐसा लगता है, जैसे, you are always ready to fight, instead of getting it worked, अच्छा देखें, मने नितिन गड़करी का Make in India है क्या सर, आप जमीन देते हैं, समसंग को, जमीन देते हैं, ओपो को, वीवो को, चाइनीज कंपनी को, साउथ कोरियन कंपनी को, वह आ के अपना प्लांट लगाते हैं, इंडियंस को हाइर करते हैं, अर उसके बाद, उसके बाद, प्रॉफिट जो है, वो उनके अकाऊ कि तरह एक आउटलेट बना लेते सर पचीस रुपय का बर्गर बेशने बला भी लाखो करोड़ों रुपए डॉलर्स में कनवर्ट करके इंडिया से लेके जा रहा है आप छोड़िए मोबाइल फोन्स तो बहुत बड़ी बात है बीस पचास पचास हदार की बात है आप बर् बीजेपी के कौन से नहीं था कि पास इंडिया वालों का फोन है सर और बीजेपी छोड़ी किसी भी पार्टी का माउट पीस नहीं हूं सर क्योंकि मुझे देखा गया है मैं देखता हूं यह चीज अगर मैं आपके पॉलिटिकल किसी फेलियर के बारे में बात करूं तो लो सिस्टम है गौवर्नेंस के सिस्टम है सर आप अच्छा गौवर्नेंस करेंगे पर एक मजबूत आप तो ओपोजिशन कोई परचीस कर ले रहे हैं आप लोग जोती रादित्य सिंध्या का आपने परचीस कर लिया सर बुरा लगेगा सर सुनने में ऐसी क्या घुट्टी दे या नमस्ते ट्रम कर दिया सर क्या ये पॉलिटिकल फेलियर नहीं है आज आप बता रहें अचानक से अपने 25 सारी को लोगडाउन कर दिया एक महिना तक आप नमस्ते ट्रम के तैयारियां करवाते रहे सर जूटी शान का हमें क्या करना है सर अज सबसे पहले आप अपने ने एक लेडी इस बैचारी सूटकेस में उसका बच्चा सूटकेस में बैटा हुआ गसीट के ले जारी है तो वह जबाब देती है कि राहूल गांदी को लापने को रहे बनेंगे बाकी जिचाई वाला पी-म बन सकता है सुना था देख भी लिया सर बराबर बाकी चाहे वालों का क्या सर बाकी लोगों का क्या सर प्रवासी मज़़ूर छोड़ी है प्रवासी क्या होता है सर सब भारतिये मज़़ूरी तो है हर पूरा देश तो वैसे भी मज़़ूरी कर रहा है सर पूरा देश मजदूरी कर रहा है आप जितना ग्रोथ दिखा दो सर ग्रोथ क्या वो तो लोगों के जेब में आके देखो न लोगों के घर में आके देखो बैंक एकाउंड में आके देखो कि पैसे हैं किन के पास और किन के पास नहीं है मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा सर आपको आप अपने मिनिस्टर्स को काइंड एक इंस्ट्रक्शन दे कि वो कुछ भी वक्ते बे दिये बहुत बुरा दौर है सर इस बुरे दौर में कम से कम स्टेट्मेंट्स अच्छे दें कुछ अच्छा करना सकें तो अच्छा बोली लें लोग तो अपना करी लेंगे न सर सडक में बच्चा मर जा रहा है माबाप उसे कैरी कर रहे हैं इससे ज़्यादा दुखसीती क्या हो सकती है सर ये कोई पॉलिटिकल बात थोड़ी है लेकिन मेरे एक सवाल हमेशा आपके साथ रहेगा सर कि आप एक बात का जवाब जरूर दें और जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं अगर आपका संपर किसी भी पार्टी से है कॉंग्रेस से है समाजवादी पार्टी से है त्रिनिमल कॉंग्रेस के लोगों से कृपया मेरा वीडियो उन तक पहुंचा है और उनको बोलें कि पॉपोजिशन इसलिए कमजोर है केवल एक कारण है क्योंकि इन पॉलिटिकल ग्रूप्स के जितने भी लोग होते हैं सामबित पात्र से क्या बात करना है समुर्थी रानी के साथ बात करना है मैं करूँगा सर मैं उनसे पूछूँगा उनका क्या एजुकेशन कॉलिफिकेशन था जो उनने सिख्शा मंतरी बना दिया गया था मेरे पास बहुत मुद्दे हैं सर मुझे आपसे कुछ हेल्प नहीं चाहिए सर फैनेंशली मुझे आपसे कोई हेल्प नहीं चाहिए आपके पार्टी से तो कम से कम कुछ भी नहीं चाहिए मेरे दोस्तों अगर आप ये वीडियो देखते हैं प्लीज शेयर कीजे मैं चाहता हूँ कि एक बार मंच पे आने का मौका मिले सर और अर्नब गुस्तामी जी आप जो जिनको बुलाते हैं दूसरे ग्रूप के लोगों कर बोलते हैं इस माई शो इस माई शो गॉट डैमिट इस यूर शो वाई रिकॉलिं अधर पीपल मैं सर आप तो लोगों को शोर मचाके चैनल ब्लॉक कर देते हैं उसको बाहर कर देते हैं इस अधर जनरलिजम सर कि मेरे इस सवाल का जवाब दीजे मेरे इस क्या फिल्मी शूटिंग कर दें किया सर आप चलिए सर मुझे बुलाइये आर्नब जी एक बार अपने चैनल पे बुलाईए मुझे पांस स्टाटिस्टिक्स पे बात करूँगा ग्राफ के साथ बात करूँगा डेटा के साथ बात करूँगा आपके साथ उसके बाद आगर आपकी बोलती ना बंद कर दीना सर तो मेरा नाम भागी श्रदानन नहीं मैं बीजेपी के अगेंस्ट न मेरा नाम है जाती से मैं ब्रामन हूँ पढ़ा हूँ क्रिश्चन स्कूल से सेंड मेरी इंगलिश आई स्कूल और गर्व से कहता हूँ सर फादर हुआ करते हूँ वहाँ पे फादर कॉलवर्ट फटेड हो अब नहीं रहे सर हमारे फॉर्मर प्रिंसिपल क्या कमाल की सिख्षा दिये सर इतने आईटियन से निकलते हैं सर कभी आपनों की जरुवत नहीं पड़ी सर मुझे ताज्यूब लगता है अंगूटा च्छाप के नीचे एम्टेक वाला बंदा काम कर रहा है और हम उनको सुन रहे हैं what the hell is going on सर कहा है आपके अच्छे दिन बुलाईए न सर एक पका काम है सर मेरा नहीं सही मुद्धे पे तुम्हें बात करूंगा जो नजाहेज बात लगती है उसका तो मैं करूंगा सर रहे बेल हूँ तो रहेल की तरह पेश आओंगा जैन जै भारत अगले मुद्दा दो या तीन दिन के अंदर स्टैट्स के साथ आऊंगा सर और मेरे दोस्तों में दोबारा एक रिक्वेस्ट करता हूँ काइंडली अगर आप लोगों के पास कोई कॉंटेक्स है मेरे वीडियो तमाम पॉलिटिकल ग्रुप्स के पास भेजें एक मंच पे आने का मौका देश इन्हें बताँगा ओएंगा इन्होंने जारकंड के लिए आज mandate का किया है इन्होंने कैरल के लिए क्या रहे उत्तरपरदेश के लिए क्या-क्या वह भी बता दूंगा हम बगवा में उत्तरपरदेश में सबसे महेंगी बिजली हमारे यां ये हैना चे दिन